पाकस्तान के सचिन के प्यार में भारत आने वाली सीमा हैदर अब पूरी तरह से भारतीय रंग में रंग चुकी है और शायद यही कारण है कि सीमा यहां के त्योहारों को भी मनाने लगी है अब इहाल ही में सीमा का सुतंतरता दिवस मनाते हुए वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें वो पाकस्तान के खिलाफ नारे लगाते देखी जा सकती थी वहीं अब सीमा के हर्याली तीज मनाते हुए फोटो सामने आए हैं खबरों के माने तो सीमा ने सचिन के लिए हर्याली तीज का व्रत रखा है इतना ही नहीं सीमा ने पूरे देश को हर्याली तीज की शुब कामनाई दी है वीडियो के शुरुआत में सीमा जैशुरी राम बोलती है और अंत में हिंदुस्तान जिन्दबाद कहती है साथ ही सीमा कहती है कि मोदी जी और योगी जी के तंत्र में पूरा का पूरा देश खुशाल रहे पूरे देश को बधाई आज पूरे देश में हर्याली तीज का त्योहार मनाया ज्वा रहा है महिलाएं अपने पती की दीरगायू के लिए ये व्रत करती है पाकस्तान से भारताई सीमा हैदर यानी की सीमा मीना ने अपने पती सचिन मीना के लंबी उम्र के लिए व्रत रखा है सीमा ने वीडियो शेर किया है हरे रंग की साड़ी पहने हुए सीमा अच्छी तरह से तयार हुई दिखाई दे रही है सीमा के माधे पर बिन्दी नजरा रही है और मांग में सिंदूर दिखाई दे रहा है वीडियो के शुरुआत सीमा जै शुरी राम के नारे के साथ करती है वो बताती हैं कि उसने हर्याली तीज का वृत रखा हुआ है सीमा कहती हैं कि आज हर्याली तीज का त्योहार मैं अपने पूरे परिवार के साथ मना रही हूँ और व्रत भी कर रही हूँ अपने पती यानि कि सचुन की दीरगायू के लिए पूझा भी कर रही हूँ मोदी जी और योगी जी के तंत्र में पूरा देश खुशहाल रहे पूरे देश को बधाई वीडियो में आगे नजर आ रहा है कि सीमा और सचिन पूझा कर रहे हैं कई सारे देवी देवताओं की तस्वीर रखी हुई है दीब जल रहा है और आर्टी की जा रही है सावन के शुकल पक्ष की तीरतिया तिथी को हर्याली तीज का त्योहार मनाया ज़ाता है सावन में चारो ओर हर्याली होती है इसलिए इसे हर्याली तीज केते हैं हर्याली तीज आज उत्रा फालगुनी नक्षत्र में मनायी ज़ा रही है इस दिन भगवान शिव और पारवती की संयुक्त रूप से उपासना करनी चाहिए इससे सौभाग्य और मन्चाहिवर की प्राप्ती होती है ऐसी मानिता है कि इस दिन मापारवती ने भगवान शिव को अपनी कठोड तपस्या से प्राप्त किया था इस दिन व्रिक्ष नदियों और जल के देवता वरुन की भी उपासना की जाती है एक और सीमा पूरी तरह से खुद को हिंदू रंग में ढालने में लगी हुई है तो वहीं दूसरी और खुद को सचिन का पडोसी बताने वाली मिधिलेश भाटी बैक टू बैक सीमा सचिन पर कमेंट कर रही है कहने के बाद इंटरनेट पर चाई मिधिलेश भाटी और सीमा हैदर के बीच जुबानी जंग भी हुई सीमा ने लाइव इंटर्में में कहा कि पहली बात तो ये है कि मिधिलेश हमारी पडोसी नहीं है वो हमारे पडोस के गाउं की है उन्हें कोई हक नहीं कि मेरे पती पर कमेंट करे इसके अलावा सीमा ने ये भी कहा कि मितिलेश के बयान सुन कर मुझे बहुत बुरा लगता है लीगल नोटिस के सवाल पर मितिलेश भाटी ने कहा कि मैंने किसी का अपमान नहीं किया मेरे मूं में जुआया मैंने कह दिया हमारे यहां लपू और जिंगुर शब्दों का अस्तमाल आम बोलचाल की भाशा में गाउं देहात में धडले से किया जाता है मैं नहीं जानती कि बॉड़ी शेमिंग क्या चीज है